Polytrin insecticide, जी हाँ, syngenta का जो ये polytrin insecticide आता है इसके बारे में आज हम डिटेल्स में बात करेंगे और हम प्रैक्टिकली दिखाएंगे, उसके साथ रिजल्ट भी दिखाएंगे कि कितना अच्छा रिजल्ट या फिर कितना बुरा रिजल्ट देखने के लिए मिल रहा है। तो आज हम इस वीडियो में polytrin insecticide के बारे में डिटेल्स में बात करेंगे। कैसे, जैसे कि polytrin insecticide क्या है, इसमें क्या केमिकल कंपोजिशन देखने को मिलता है और इसको कौन कौन सी फसल पर कौन कौन सी इंसेक्ट को यानी कौन कौन सी इल्ली को कंट्रोल करता है, इसका डोज कितना है, इसका प्राइस कितना है और मार्केट में और भी ये जो ब्रांड है इसके अलग नाम पे क्या क्या मिलता है, पूरे डिटेल्स में आज हम syngenta का जो polytrin insecticide है उसके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसीलिए वीडियो को आप लोगों को लाइक कर देना है और अगर हमारे इस चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे वीडियो डालते रहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं पॉलिट्रिन जो insecticide है ये क्या है। polytrin insecticide एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम insecticide है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम यानी क्या होता है कि जैसे एक से ज़्यादा इल्लियों को एक बार में कंट्रोल करता है, इसीलिए इसको ब्रॉड स्पेक्ट्रम बोलते हैं। और ये सिस्टमेटिक और कॉन्टैक्ट दोनों तरीके से काम करता है। तो इसमें जो आप लोगों को टेक्निकल देखने को मिलता है, प्रोफेनोफॉस 40% के साथ साथ साइपरमेथ्रिन 4% का इसी कॉम्बिनेशन में देखने को मिलता है। अब इसी कॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है? इसी कॉम्बिनेशन का मतलब एमुलिसिफेबल कॉन्सेंट्रेट, जो कि लिक्विड तरल पदार्थों में देखने को मिलता है। तो प्रोफेनोफॉस और साइपरमेथ्रिन दोनों का होने के कारण ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है और काफ़ी ज़्यादा किसान इसको यूज भी करते हैं। बात कर लेते हैं ये कौन कौन सी इल्लियों को कंट्रोल करता है। तो जैसे कि आप लोगों को हम बता देते हैं, ये एफिड्स को अच्छी तरीके से कंट्रोल करता है, जो सकिंग पेस्ट होता है, जेसिड्स को भी कंट्रोल करता है, थ्रिप्स को भी कंट्रोल करता है, व्हाइट फ्लाई को भी कंट्रोल करता है, मेलीबग को भी कंट्रोल करता है। और चिबाने वाला जो कीट होता है जैसे कि bollworm, pod borer, leaf roller, इसको भी काफ़ी अच्छा कंट्रोल करता है। लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए कि इसको आप लोगों को प्रिवेंटिव ही स्प्रे करना है, तभी आप लोगों को अच्छा रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। अब प्रिवेंटिव के मतलब क्या होता है? प्रिवेंटिव स्प्रे यानी कैसा होता है कि जैसे आप लोगों का कोई फसल है और उसमें कोई इल्ली नहीं लगा है, उससे पहले अगर आप लोग कोई दवा को छिड़काव करना चाहते हैं जिसमें कि उसमें इल्ली ना लगे, तो उसके लिए आप लोगों को polytrin insecticide सबसे बेस्ट काम करता है, क्योंकि ये प्रिवेंटिव स्प्रे में काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है। तो प्रिवेंटिव में ये सबको आप लोगों को जो इल्ली का नाम बताया है इसको आने ही नहीं देगा। अब बात कर लेते हैं इसको हम लोग कौन कौन सी फसल में स्प्रे कर सकते हैं। तो इसको आप लोग सभी प्रकार की फसल में स्प्रे कर सकते हैं, जैसे कि मिर्चा, टमाटर, बैगन, भिंडी, पत्ता गोभी, फूलगोभी, कोई भी फसल पर स्प्रे करते हैं तो काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। हाँ, लेकिन प्रिवेंटिव में। अगर आप लोग क्यूरेटिव में स्प्रे करते हैं यानी क्या होता है कि रोग लग गया या फिर कीट जो लग गया उसके बाद आप लोग छिड़काव करते हैं इसको, तो आप लोगों को 100% रिजल्ट देखने के लिए नहीं मिलेगा, थोड़ा बहुत रिजल्ट देखने के लिए मिल सकता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं polytrin insecticide को हम लोग कितने मात्रा में छिड़काव कर सकते हैं, यानी इसका डोज कितना है। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ये 16 लीटर का पंप, और 16 लीटर के पंप में हम यहाँ पर 25 ml Polytrin को डाल रहे हैं और अच्छी तरीके से घोल बनाकर पानी डाल के बरबट्टी के ऊपर छिड़काव कर रहे हैं और एक दिन बाद आप लोगों को रिजल्ट दिखाएंगे। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं एक दिन के बाद जो रिजल्ट आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है कितना अच्छा रिजल्ट मिला है। जी हाँ, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने के लिए मिला है। कोई भी सकिंग पेस्ट का अटैक नहीं है और कोई भी इल्लियों का प्रकोप नहीं है। तो इस तरीके से आप लोगों को polytrin insecticide को छिड़काव करना है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं polytrin insecticide के साथ और भी कौन कौन सी इंसेक्टिसाइड या फिर फंगिसाइड या फिर टॉनिक को मिला करके एक साथ में स्प्रे कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, इसके साथ आप लोग कोई भी फंगिसाइड या फिर टॉनिक को या फिर इंसेक्टिसाइड को भी मिला सकते हैं, 100% रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और प्राइस के ऊपर बात किया जाए तो polytrin insecticide का जो 100 ml का प्राइस होता है वो आप लोगों को 100 से लेकर के 120 रुपये के आसपास मिल जाएगा। लेकिन ये ध्यान रखना चाहिए कि हर स्टेट पर हर का मार्केट में अलग अलग प्राइस होता है, इसीलिए प्राइस के ऊपर ज़्यादा ना ध्यान दें। लगभग आप लोगों को इतने प्राइस के ऊपर मिल जाएगा। और ब्रांड नेम की अगर बात की जाए तो कौन कौन सी कंपनियों के पास सेम टेक्निकल के ऊपर ये दवा मिलता है, तो फेमस के ऊपर बात की जाए तो नागार्जुना का प्रोफेक्ट सुपर नाम पे भी मिल जाएगा, आप लोग उसको भी यूज कर सकते हैं, सेम रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। तो ये था दोस्तों syngenta कंपनी का polytrin insecticide के बारे में पूरे डिटेल्स में इन्फॉर्मेशन। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर हमारे इस चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे वीडियो डालते रहते हैं।